तो दोस्तों अभी हम लोग डिस्कस करेंगे इस क्लास में Rabindranath Tagore की theory of freedom and self realisation, मतलब Rabindranath Tagore की जो स्वाधीनता और आत्म अनुभूति को लेकर जो थ्योरी था उसको हम लोग डिटेल्स में यहाँ पे जानेंगे या डिस्कस करेंगे। A specific Indian idea of freedom that started to evolve with Ram Mohan was articulated subsequently by Swami Vivekananda, Aurobindo Ghosh, Gandhi and Tagore. देखिए, जो भारत उपमहादेश में जो एक स्वाधीनता को लेके जो एक चिंतन या विचार जो पनप रहा था या जो उभर के आ रहा था, जो कि आपका राजा राममोहन रॉय से शुरू हुई थी, जो modern, modern man of India कहा जाता है जिनको, तो उनसे ये जो स्वाधीनता की लेके लेके जो विचार था वो उनसे आरंभ हुई थी और इसकी अभिव्यक्ति हमें मिलती है जो स्वामी विवेकानंद की लेख-, लिखनी या कथन में। फिर इसके बाद अरविंदो घोष की कथनी में या लिखनी में भी इसकी अभिव्यक्ति मिलती है। गांधी ने भी इस, इसी प्रक्रिया से, इसी से अनुभूति होके उनकी जो स्वाधीनता संग्राम है इसी की एक प्रतिच्छवि मिलती है उनकी जो कथन या लिखन या उनकी जो भी स्वाधीनता के लेके जो भी उनके विचार था। और अंत में टैगोर की भी इसी जो उत्पन्न, इसी विचार जो स्वाधीनता को लेकर जो विचार है इसी सिलसिले में वो आते हैं या सम्मिलित होते हैं, जो कि राजा राममोहन से रॉय, राजा राममोहन रॉय जी की से जो इवॉल्व हुई थी, आरंभ हुई थी। तो ये फ्रीडम की या स्वाधीनता की जो आइडिया थी या विचार थी, ये राजा राममोहन रॉय से टैगोर तक एक ही मतलब आइडिया की विभिन्न प्रतिच्छवि हमको मिलता है, वही सिलसिला बरकरार है, ये कहना है यहाँ पे। Ram Mohan wanted to synthesize Indian and Western ideas with an unflinching commitment to his own tradition. देखिए, राजा राममोहन रॉय जी जो कि भारत में जो स्वाधीनता की विचार की मतलब जो जिनसे आरंभ हुई ये माना जाता है, तो राजा राममोहन रॉय जी क्या चाहते थे? राजा राममोहन रॉय जी ये चाहते थे कि जो भारत की जो सभ्यता है वो पश्चिमी, पश्चिमी सभ्यता के साथ उनकी उसकी मिलाप वो चाहते थे कि वो चाहते थे कि जो पश्चिमी सभ्यता है उससे भी भारत की जो संस्कृति है भारत के लोगों को सीखना चाहिए और भारत को जो वेस्टर्न जो मॉडर्न आइडियाज़ है उससे भारत को मतलब सीख लेना चाहिए और भारत की जो सभ्यता है तभी मतलब आगे मॉडर्न एज के साथ तालमेल बजा के आ-, आगे बढ़ सकता है। तो लेकिन ये नहीं है कि जो राजा राममोहन रॉय चाहते थे कि वेस्टर्न आइडियाज़ से भारत मतलब भारत की सभ्यता इन्फ्लुएंस हो, भारत वो सीखे, लेकिन उनका जो भारत की जो हमारी जो संस्कृति है सभ्यता है उसके प्रति उनका एक अदम्य मतलब एक मतलब सहानुभूति था या उसके प्रति वो मतलब ज़्यादा उस मतलब वो ये भारत की ये नहीं थी कि वो भारत की जो सभ्यता है उसको अवहेलना करते थे, बल्कि उनकी भारत की जो सभ्यता है या संस्कृति है उसके प्रति उनकी अदब एक उनकी उसके प्रति उनकी एक अदम्य निष्ठा थी। अभी स्वामी विवेकानंद की क्या विचार थी? Vivekananda like Ram Mohan was rooted in the Indian tradition. देखिए, जैसे रा-, राजा राममोहन रॉय यद्यपि ये मानते थे कि जो वेस्टर्न आइडियाज़ है उससे भारत की जो सब लोग है या सभ्यता है उसे उससे सीख लेना चाहिए, उससे भी इन्फ्लुएंस होना चाहिए, लेकिन यद्यपि अपने जो सभ्यता के प्रति उनकी पूरी निष्ठा या सद्भावना पूरी तरह का था, अदम्य सद्भावना या निष्ठा थी, उसी तरह स्वामी विवेकानंद जी भी उनकी जो विचार थी या जो उनकी जो थॉट्स थी वो भी भारत की जो सभ्यता है उस पे, उस पे दृढ़ थी, उससे ही इन्फ्लुएंस हुई थी। बत-, मतलब वो भी चाहते थे कि भारत की जो सभ्यता है उससे मतलब उस पे हमें अड़े रहना है और उसके साथ-साथ हमें पश्चिमी सभ्यता से भी सीख लेके आगे बढ़ना है। तो अरविंद घोष जी क्या सोचते थे? Gandhi and Tagore reiterated his emphasis on harmony without losing sight of one's identity and culture. तो इसी तरह जो अरविंद घोष जी की जो विचार था, फिर गांधी जी की जो विचार था और अंत में जो Rabindranath Tagore की जो विचार था, ये यही था जो कि आपका विवेकानंद जी या राम मोहन जी जो चाहते थे कि यद्यपि हमें अपना जो स-, अपनी जो भारतीय जो महान संस्कृति, संस्कृति है उस पर हमें अड़े रहना है, उस पर हमें, उसी पे हमें अड़े रहकर पश्चिमी सभ्यता से हमें सीखना चाहिए और आगे बढ़ना चाहिए। तो इसी तरह वो भी चाहते थे, अरविंद घोष जी, आ-, गांधी जी और टैगोर तीनों यही चाहते थे कि हमें जो भारतीय संस्कृति है वो पस-, उसके साथ साथ पश्चिमी सभ्यता सभ्यता के साथ एक हारमोनी, एक सद्भावना के पूर्ण उसके साथ एक चल के मतलब हमें अपना सभ्यता को या संस्कृति को ना खो के, अपनी पहचान को ना खो के, अपने कल्चर को बजाय रख के, उस में कायम रह के पश्चिमी सभ्यता के साथ तालमेल रख के हमें वर्तमान युग में या मॉडर्न एज में आगे बढ़ना है और हमें संस्कृति को आगे बढ़ा के ले जाना है। ये था विचार हमें हमारा अरविंद घोष जी का, गांधी जी का और टैगोर जी का अंत में, जो कि अरविंद घोष और जो कि राम मोहन रॉय और स्वामी विवेकानंद जी की सोच के साथ बिल्कुल बराबर थी। For Tagore, freedom was not merely political emancipation, but the mingling, mingling of the individual with the universe, depicted in his song, My freedom is in the, in this air, in the sky and in the light of the universe. देखिए, टैगोर, Rabindranath Tagore के हिसाब से जो व्यक्तिगत स्वाधीनता या राजनीतिक स्वाधीनता एक व्यक्ति का सिर्फ उसकी मतलब राजनीतिक उत्थान से नहीं होगा, बल्कि उसकी जो मिलाप है विश्व ब्रह्मांड के साथ तभी संभव है जब वो अपने आप की या अपने व्यक्तित्व, व्यक्तित्व को विश्व ब्रह्मांड के साथ तालमेल बजा के उसमें विलीन हो जाए या उसी से वो प्रोत्साहित हो या उसी से उस यूनिवर्स की विश्व ब्रह्मांड की जो नियम कानून से वो सीखे या उसी के नियम नियम अनुसार चले या अपने आप को विलीन कर दे, मतलब नेचर में, प्रकृति में या विश्व ब्रह्मांड के साथ वो अपने आप को विलीन कर दे, तभी एक व्यक्ति का वास्तव तौर में उत्थान, राज स्वाधीनता हो सकती है या राजनीतिक उत्थान हो सकती है। और ये जो उनकी जो थॉट्स है, ये विचार है, उनकी जो गीत है, जो गीत, वो गीतों में प्रकट होती है। जैसे कि उन्होंने कहा था कि उन, उनकी गीतों में यह अभिव्यक्ति हुई है कि ये उन्होंने कई बार ये कहा है कि जो मेरी स्वाधीन-, स्वाधीनता है वो वायु में है या आकाश में है या मतलब जो विश्व ब्रह्मांड की जो उजाला है उसमें मेरी स्वाधीनता है। मतलब उनकी स्वाधीनता जो है वो प्रकृति से ही प्रोत्साहित है या प्रकृति से, प्रकृति से ही प्रेरणा लिया हुआ है और प्रकृति से ही मतलब विलीन हो जाती है। और मतलब उस उन व्यक्ति की स्वाधीनता प्रकृति में विलीन होने से ही या प्रकृति से ही प्रेरित होने से या उससे ही प्रेरणा लेके चलने में ही उसकी व्यक्तिगत स्वाधीनता है, ना कि कोई राजनीतिक उत्थान से उसकी स्वा-, उसकी व्यक्ति मतलब वास्तविक उसकी उत्थान हो सकती है या उसको स्वाधीनता मिल सकती है। The goal of freedom lay in making one perfect. अभी जो स्वाधीनता की जो विचार था उसकी उद्देश्य क्या था? उसकी उद्देश्य ये है कि वो मनुष्य को अपने कार्य में या दैनंदिन जीवन में उसको संपूर्णता या उसको पूर्णता की पूर्णता हासिल करे, उसे उसको परफेक्ट बना दे, उसको मतलब सर्वोच्च बना दे, उसकी हर क्षेत्र में उसको परफेक्शन की ओर ले जाए। He significantly remarked that many nations and people were powerful but not free because realization of freedom was something very different from merely using coercive power. तो इसी क्षेत्र में इसी ओर वो कहते थे, वो मतलब जो वो टैगोर जी का यह मानना था कि कई नेशंस तो कई सारे जो पावरफुल है वो मतलब बहुत मतलब दूसरे देशों को दमन करके रखे हैं, या जैसे कि ब्रिटेन था उस समय का जो दुनिया विश्व में उसकी दबदबा रखा था, सभी देशों को उसने अपने दमन में अपने मतलब अपने अंडर ही कर सभी देशों को उसने कर दिया था, गुलाम बना के रखा था। लेकिन टैगोर जी का ये मानना था कि ये वास्तविक रूप में उसकी फ्रीडम या उसकी स्वाधीनता नहीं है। जैसे कि कई नेशन मतलब कई देशों में ये देखा गया है कि वो यद्यपि आपका मतलब राजनीतिक तौर पे या सा, सामरिक तौर पे या आर्थिक तौर पे वो बहुत पावरफुल है, लेकिन वो व्यक्तिगत असल में वो पावरफुल नहीं है, वो क्षमताशील नहीं है, क्योंकि ये जो उनकी जो स्वाधीनता या उनकी जो आपका फ्रीडम की जो स्वाधीनता की जो उनकी सोच था या विचार था वो मतलब वास्तविक जो स्वाधीनता या जो टैगोर जी जो स्वाधीनता मानते थे उससे काफ़ी अलग है। और ये उनकी जो स्वाधीनता की जो विचार था या उनकी जो आइडिया था वो था दूसरे को कैसे दमन कर सक करके अपना जो बल प्रयोग करके या दमन करके अपना जो बल है या उनकी जो क्षमता है उसको और बढ़, बढ़ा, बढ़ाने, बढ़ाने का जो सोच है वो व्यक्तिगत रूप में उनकी स्वाधीनता नहीं है, बल्कि उनकी एक मतलब आपका एक संकीर्ण दृष्टिकोण का एक प्रतिच्छवि है। It was a condition and attitude of life in which one might wish to develop his best. और स्वाधीनता की जो सोच था, टैगोर जी ये मानते थे, ये उस तरह की जो स्थिति है या उस तरह का जो एक भाव है मानसिक या जो एटीट्यूड है ज़िंदगी का, जहाँ पे एक मनुष्य को, एक व्यक्ति को, एक देश को अपने आप में सब सर्वोच्च होने का, ये बेस्ट होने का, उसको उत्तम होने का उसको मौका दे। The human being as part of this great universe could enjoy real freedom only when he could harmonize his relations, uh, relations with the world. और मनुष्य इस विश्व ब्रह्मांड में तभी मतलब आपका वास्तविक रूप में वो अपना वो उसका स्वाधीनता को वो हासिल कर सकता है, उसको उपलब्ध कर सकता है जब जब वो मतलब अपने आप को उसकी जो उसकी जो संबंध है दूसरे विश्व ब्रह्मांड के साथ, दूसरे लोगों के साथ या दूसरे देश के साथ, एक अगर देश के आ, आ, एक देश के हित में हम देखें तो दूसरे देश के साथ या एक व्यक्ति का दूसरे व्यक्ति के साथ अगर उसकी रिलेशंस सौहार्दपूर्ण हो, उसका संबंध सौहार्दपूर्ण हो, या एक देश का संबंध दूसरे देश के साथ सौहार्दपूर्ण हो, किसी वाद विवाद के मतलब सभी देश के लोग, विश्व के सभी लोग आपस में मिलजुल के रहते हैं, तभी मतलब वास्तविक रूप, रूप में एक व्यक्ति या देश या एक समुदाय मतलब स्वाधीनता को उपलब्ध कर सकता है, उसको वो मतलब उसकी आनंद उठा सकता है। It is a bond of unity where power leads to disunity. देखिए इस तरह की जो सोच है या जो स्वाधीनता की जो सोच है, ये लोगों को आपस में एकता की गढ़ में बांध देता है और दूसरी ओर जो आपका क्षमता की क्षमता में ही या दूसरे को दमन, दूसरे की, दूसरे देश की या दूसरे लोगों की या दूसरे को अपने अधि मतलब अपने आप, अपने से अपने को अपने से दमन करना या उसको अपना अधिपात मतलब अधिगमन करना, उस, उस पे जो सोच रखती है, तो उस तरह की जो क्षमता है या उस तरह की सोच है, ये लोगों में आपका डिसयूनिटी या विभेद पकड़ ये करती है, विभेद करती है, दूसरे एक लोगों को एक दूसरे से मतलब अलग कर देती है या लोगों में झगड़ा या विवाद की जड़ या सृष्टि करती है। मतलब हमें मतलब उस तरह की स्वाधीनता चाहिए जो लोगों को एक दूसरे में जोड़ दे, दो लोगों में एक लोगों में या देशों में सौहार्दपूर्ण एक संबंध कायम करे, ना कि एक देश दूसरे को दमन करे या लोगों में झगड़ा या विवाद की मतलब आ, कोई सृष्टि होना चाहिए, कोई ऐसा स्थिति प्रकट होना चाहिए जिससे कि लोगों में मतलब एकता के बजाय मतलब उनमें झगड़ा पैदा हो। तो उस तरह उस तरह की जो स्वाधीनता को वो स्वाधीनता वास्तविक रूप में नहीं मानते थे। Tagore's notion of freedom was influenced by expressionism, expressionism and political theories of the early 20th century like Ernest Barker, Marie Follett and Harold Laski, who vigorously pleaded for a plural society as a basic precondition for the successful functioning of democracy. देखिए टैगोर जी की जो धारणा थी स्वाधीनता को लेके, वो बीसवीं शताब्दी की जो आपकी एक्सप्रेशनिज्म एक्सप्रेशनिस्ट थे या एक्सप्रेशनिज्म की जो थ्योरी था, जो कि ये मानता था कि लोगों की जो अपने मन की विचार है या जो भी इसकी विचार है उसको मतलब बेटोक या उसको कहने का या अभिव्यक्ति करने का उसको स्वाधीनता मिलना चाहिए। और इनमें जो राजनीतिक थ्योरीज या थिंकर जो सम्मिलित है वो है आपके Ernest Barker, Marie Follett, Harold Laski, ये अग्रगणी जो पॉलिटिकल थ्योरिस्ट थे, तो इनसे उनकी जो स्वाधीनता की जो धारणा है वो काफ़ी प्रभावित हुई थी। और ये ये तीनों ये मानते थे कि जो एक प्लूरल सोसाइटी मतलब सभी लोग समाज में जो मिलजुल के रहना वाले एक मल्टीकल्चरल या एक डाइवर्स सोसाइटी या एक समाज जहाँ पे सभी लोग मिलजुल के रहते हैं, ये एक बेसिक मतलब एक कंडीशन है, मतलब ये मतलब अनिवार्य है अगर हमारा जो गणतंत्र है उसको अगर सफल रूप में कार्य मतलब करना है, उसको सफल रूप में काम उसको करना, उसको मतलब चलना है, अगर गणतंत्र को अगर सफल रूप में कार्य कर मतलब उसको कार्य करना है या उसको सफल होने के लिए ये एक प्लूरल सोसाइटी, एक मतलब सभी लोगों का मतलब एक, एक मिला जुला एक समाज, एक मतलब उसके अनिवार्य एक कंडीशन है जिसके बिना मतलब ये डेमोक्रेसी मतलब सक्सेसफुली सफल नहीं हो सकता। तो उन्हीं से प्रभावित होकर टैगोर जी की जो स्वाधीनता है, स्वाधीनता की जो आइडिया थी या उनके विचार था वो काफ़ी प्रभावित हुई थी।
He shared with Eliot the idea of the modern society as mechanical and hollow, thwarting the creative human spirit and energies. तो टैगोर की जो विचार थी था वो टैगोर जी का, तो वो आपका जो अम-, अमेरिका की जो महान जो कवि या राइटर थे टी एस एलियट, उनसे काफ़ी मिल-, अ, मिलता जुलता था और वो उनके साथ उन्होंने इसको शेयर भी किया था कि जो उनकी जो उन विचार था टी एस एलियट का कि जो मॉडर्न जो आधुनिक समाज है, सभ्य समाज है, वो एक खोखला है अंदर से और या यांत्रिक है, मतलब मैकेनिकल है, कुछ प्रैक्टिकल उस पर नहीं है। और ये क्या करती है, जो मनुष्य की जो सृजनशीलता या जो क्रिएटिव ह्यूमन स्पिरिट है या उस-, जो उसकी जो एनर्जी है, शक्ति है, उसको दमन करता है या उसको बेकार कर देती है जो आधुनिक, अ, सभ्य समाज। तो ये उनकी जो सोच था ये टी एस एलियट से भी, अ, अमेरिका की जो कवि महान कवि थे उनसे भी काफ़ी मिल-, मिलता जुलता था या उनके साथ उन्होंने काफ़ी समय इसको शेयर भी किया था। He desired a freedom that would enable a human being to realize his ideas and aspirations as it found expression in different types of creative art with the help of reason and scientific outlook and by allowing the potentialities of industrialization towards human liberation. तो टैगोर जी उस तरह का एक स्वाधीनता या फ्रीडम की चाह रखते थे या सोच रखते थे जो कि मनुष्य को उस ओर उसको सक्षम करेगा कि उसकी जो भी उसकी आइडियाज़ है, उसके विचार है, उस या उसकी चाह है, उसको हासिल करने में, उसको वास्तविक रूप में रूप में रूपांतरित करने में उसको स-, मतलब सक्षम करेगा, उसको सहायता करेगा या उसको उस तरह, उस तरह आ-, आगे बढ़ने के लिए उसको शक्ति प्रदान करेगा। और जो कि विभिन्न तरह की जो कला है उस पे प्रकट होती है, उसकी भाव प्रकट हुई है। और ये तब संभव होगा जो मन-, जब मनुष्य मतलब अपनी सूझबूझ या समझबूझ, समझ विचार से काम करेगा या एक वैज्ञानिक दृष्टिकोण से वो सभी चीज़ों को देखेगा और जो भी उसकी जो क्षमता है वो मतलब आपकी जो औद्योगिकरण से मतलब उसको हासिल करने में या मनुष्य की आज़ादी के लिए या उसकी लिबरेशन के लिए, उसको मुक-, उसकी मुक्ति के लिए मतलब वैज्ञानिक दृष्टिकोण, साइंटिफिक आउटलुक, समझ विचार या समझ रीजनिंग कैपेसिटी और जो औद्योगिकरण या मॉडर्न जो इंडस्ट्रीज़ है या मॉडर्न साइंटिफिक जो इंडस्ट्रीज़ है या जो भी साइंटिफिक आपकी जो, अ, विज्ञान ने जो भी आपकी मनुष्य को दिए हैं उसकी सहायता लेके मनुष्य की जो भी अंदरूनी चाह है या विचार है उसकी प्रकट, अ, उसकी अभिव्यक्ति के लिए या उसको हासिल करने में मतलब इन सभी की मतलब सम्मिलित एक मतलब सहायता लेके उस त-, और जब मनुष्य अग्रणी होगा उस तरह उस ओर आगे बढ़ेगा तब उसको वास्तविक रूप में स्वाधीनता मिलेगी या उस तरह की एक स्वाधीनता को जहाँ पे स-, लोग मतलब समझबूझ से और वैज्ञानिक दृष्टिकोण से काम करते हैं उस तरह की एक स्वाधीनता की नींव या विचार या सोच रखते थे Rabindranath Tagore ji.
अभी आगे देखते हैं, Tagore guided by the Upanishadic doctrine of Satyam, Shivam and Advaitam, truth of goodness and unity, was utterly dissatisfied with the philosophy of glorification and expansionism pursued by powerful nations for that thwarted human creativity. देखिए दोस्तों, टैगोर जी की मार्गदर्शक के रूप में काम करती थी जो उपनिषद की जो नीति थी, जो कि सत्यम, शिवम और अद्वैतम, जो कि आपका सत्य, भलाई और लोगों की एकता में विश्वास करती थी, तो वो काफ़ी निराश हो गए थे, एकदम बिल्कुल ही निराश हो गए थे। जो वर्तमान आधुनिक जो युग की जो आपकी नीति थी या धारणा थी, जो कि आपका लोगों को मतलब लोगों को मतलब आपका गुणगान की और या जो आपका विस्तारवाद की या ग्लोरिफिकेशन की जो नीति, जो आपका जो ब-, क्षमताशील जो भी नेशन से राष्ट्र जो फॉलो कर रही थी, जो जिस नीति पे चल रही थी, और उनकी मानना था कि ये जो नीति है जो कि आपका गुणगान करने का या जो बड़े लोगों का या जो पावरफुल लोग हैं उनकी गुणगान करने का या ब-, पा-, जो, अ, क्षमताशील जो राष्ट्र है उनकी गुणगान करने में या विस्तारवाद अपने राष्ट्र की जो सीमा है उसको बढ़ाने में जो विश्वास करती थी या अपने जो क्षमता को बढ़-, और भी बढ़ाने की जो, जो सोच थी जो राष्ट्र की कुछ राष्ट्रों की, तो उस तरह की जो सोच है वो जो कि आपकी जो क्षमताशील राष्ट्र की नीति थी उस समय की, जैसे कि ब्रि-, ग्रेट ब्रिटेन या जो भी यूरोपीय राष्ट्र है, जैसे फ्रांस, जैसे पोर्टुगल जो कि भारत में आए थे, तो उस तरह की जो नीति जो इन देशों ने जो अपनाई थी, तो उनका मानना था कि ये भी मनुष्य की जो सृजनशीलता है उसको बिल्कुल ही ख़त्म कर देती थी या उसको बेकार कर देती थी। This was evident in his two symbolic works, Rakta Korobi and Muktadhara. और ये जो इनकी जो विचार है ये अभिव्यक्ति होती है उनकी मुख्य दो जो कार्य था या जो, आ, जो लि-, लिखनी थी वो था रक्त कोरोबी और जो नॉवेल्स है और मुक्तधारा, इन दोनों में उनकी ये विचार की हमें अभिव्यक्ति मिलती है। However, like Russell, he continued to retain his faith in the human being as evident from his Russia Chitti and Africa with his clear preference for socialism, democracy, freedom and social justice that transcended national boundaries and races. लेकिन उनकी जो उस समय उनकी जो विचार था वो जो आपका ब्रिटिश जो अंग्रेज जो फिलोसोफर थे या थिंकर थे या मैथमेटिशियन जो भी है बर्ट्रेंड रसल से वो काफ़ी उन, उनकी जो सोच था वो मिल, मिला मिलता जुलता था। और उनकी बर्ट्रेंड रसल की तरह ही यद्यपि वो निराश हुए थे उस समय की, मतलब काफ़ी हतोत्साहित हुए थे उनकी उस समय की जो फिलोसफी थी जो कि आपका क्षमता की हर मतलब गुणगान की या जो विस्तारवाद की गुणगान में लिप्त था या उस, उसकी मतलब इस धारणा पे चलने वाले जो भी राष्ट्र थे या जो फिलोसफी है उससे काफ़ी वो निराश हुए थे। लेकिन वो बर्ट्रेंड रसेल जो ब्रिटेन के महान एक दार्शनिक थे या मैथमेटिशियन थे, गणितज्ञ थे, उनके साथ साथ वो भी ये विश्वास करते थे कि जो मनुष्य की जो मतलब मौलिक जो गठन है या मनुष्य में मनुष्य की जो जाति में वो या मनुष्य की जो मानवता पे उनकी काफ़ी विश्वास था। और ये जो कि मानवता उनका उनका ये विश्वास था कि अंत में मानवता की जीत होती है और मानवता की मतलब चलती है, मतलब मानवता ही सबसे बड़ा एक मतलब थिंकिंग है या फिलोसॉफी है। तो ये मतलब अभिव्यक्ति होती है उनकी जो लिखनी थी, जैसे कि राशिया चिट्ठी या अफ्रीका, इस तरह की जो उनकी लिखनी है उनमें ये उनकी जो मानवता के प्रति जो उनकी भरोसा या विश्वास की अभिव्यक्ति मिलती है। और जो इन जो इनकी जो उनकी जो कार्यकलाप था, कार्य कार्य का जो लिखनी थी राशिया चिट्ठी या अफ्रीका, वहाँ पे उनकी जो आपका चाह था या उनकी जो प्रेफरेंस था, जैसे कि जो समाजवाद गणतंत्र के प्रति वो जो विश्वास करते थे, आस्था रखते थे या चाहते थे कि समाजवाद जो सपोर्ट करते थे, वो सराहना करते थे समाजवाद को या गणतंत्र को या स्वाधीनता को या सामाजिक न्याय के प्रति जो उनकी विश्वास या आस्था था, तो उसके प्रति जो उनकी धारणा या जो आस्था, ये उनकी राष्ट्रीय चिट्ठी या अफ्रीका जैसे जो कार्य है उसमें अभिव्यक्ति मिलती है। और इस तरह की जो सोच था वो मतलब जो राष्ट्रीय जो बाउंड्रीज है, सीमाएं हैं, या जाति जाति का जो जाति से या राष्ट्र से ऊपर उठ के परे उठ के मतलब ये सोच था, मतलब उनकी ये मानना था कि लोगों को देश जो जातिवाद या राष्ट्रवाद से ऊपर उठ के मतलब मानव मानववाद में विश्वास करना चाहिए और मानवता को ही प्राधान्य देना चाहिए, ना कि मतलब संकीर्ण मानसिकता से प्रभावित होकर राष्ट्रवाद या जातिवाद में ही अपने आप को मन, अपने आप की जो सोच, मनुष्य की सोच को सीमित करके संकीर्ण होना वो बिल्कुल ही मतलब नहीं मानते थे या उसकी पुष्टि नहीं करते थे वो। For Tagore, freedom of the individual was the basis of the growth of human civilization and progress. देखिए Rabindranath Tagore जी की जो धारणा थी, जो व्यक्तिगत स्वाधीनता जो है वो मतलब मानव सभ्यता की उत्थान, उसकी बढ़ोतरी और उसकी आगे चलना, उसकी प्रोग्रेस, उन्नति की एक बेसिस या गढ़ होती है या नींव होती है। अगर जो व्यक्तिगत स्वाधीनता या सामाजिक स्वाधीनता, मतलब एक व्यक्ति अगर हर प्रकृति से हर तरफ से अगर स्वाधीन होगा तो तभी आपका मानव सभ्यता जो है वो आगे बढ़ेगा या उसकी उन्नति होगी। तो मानव सभ्यता की उन्नति या उसके आगे बढ़ने के जो नींव है या जो गढ़ है वो व्यक्तिगत स्वाधीन स्वाधीनता में ही अंतर्निहित है, ये मानना था टैगोर जी का। It was the inner urge of a person to be in harmony with the great universe. और ये जो स्वाधीनता की जो इच्छा या चाह जो मनुष्य में अंतर्निहित है, प्रबल इच्छा जो मनुष्य के अंदर जो अंतर्निहित है प्रकृति के द्वारा, ये मतलब मनुष्य की जो मनुष्य को हमेशा जो विश्व ब्रह्मांड के साथ तालमेल बजा के या उस सम्मति के साथ, उसके साथ एक सौहार्दपूर्ण एक स्थिति के साथ, संबंध के साथ उसको रहना सिखाती है। मतलब पूरे जो विश्व ब्रह्मांड या पृथ्वी के जितने भी समुदाय है, जितने भी देश है, उसके साथ, उन लोगों के साथ या देखा जाए तो विश्व ब्रह्मांड के साथ एक व्यक्ति किस तरह तालमेल बजा के या सौहार्दपूर्ण एक संबंध रख के अपना ज़िंदगी, अपना जीवन यापन कर सकेगा, तो वही उसी की चाहत मतलब फ्रीडम है या स्वाधीनता है, ये मानना था टैगोर जी का। Freedom was everything creative and spontaneous in human mind and spirit. और जो मनुष्य की जो स्वाधीनता है वो उसमें आपका सभी सभी जो सृजनशीलता है उसमें, और जो स्वतः प्रवृत्ति जो प्रवृत्ति से आती है उसकी इसकी मनुष्य मन मस्तिष्क में या आत्मा में, वो सभी कुछ आपकी उसकी स्वाधीनता में अंतर्निहित है, ये मानना था टैगोर जी का।
It was the capacity to create a better order. और ये जो स्वाधीनता या व्यक्तिगत स्वाधीनता या सामाजिक स्वाधीनता है, ये मनुष्य को एक बेहतर समाज व्यवस्था करने की, ये बनाए रखने के लिए उसको क्षमता प्रदान करती है। Tagore was against unquestioned conformity which he described the state of slavery which is thus brought on is the worst form of cancer to which human humanity is subject. और Rabindranath Tagore जी मतलब किसी भी समाज व्यवस्था या शासन व्यवस्था या कोई भी नियम कानून को बिना पूछे गए, बिना सवाल उठाए गए, इसको जांचे परखे उसको मान लेना, मतलब वो ये मानते थे कि वो एक मतलब गुलामी की अवस्था है और ये मनुष्य समाज में ये सभ्यता की एक मतलब सबसे बुरी तरह का एक कैंसर की तरह है। मतलब कोई भी नियम कानून या कोई भी समाज व्यवस्था या किसी भी रीति नीति को हम अगर उस पर बिना सवाल किए गए उसको मान लेते हैं तो वो इसको एक तरह का गुलामी मानते थे जो कि अंधविश्वास के समतुल्य है। और वो ये, वो ये मानते थे कि सभी चीज़ों को जा, जांचना परखना या उसको वैज्ञानिक दृष्टिकोण से या सामाजिक दृष्टिकोण से या भला या बुरे के दृष्टिकोण से उसको जांचना परखना चाहिए चाहिए मानव सभ्यता को या मानवता को, और तभी उसको अपने दैनंदिन जीवन यापन में या हमारे समाज में या समाज व्यवस्था में उसको स्थान देना चाहिए या उसको अपनाना चाहिए। As a believer in individual action, he rejected the claim of finality of any action and insisted that there were many paths to individual salvation and moral progress. और टैगोर जी ये नहीं मानते थे कि हमें जो हमारी मानव सभ्यता की जो मुक्ति या जो नैतिक उन्नति ये किसी एक धर्म या एक कोई भी एक रीति नीति के को मानने से या उस पर चलने से हमें मिल, मिल सकता है, बल्कि वो मानते थे कि सत्य को पाने के लिए या मानवता मानव सभ्यता को उसकी मुक्ति के लिए या नैतिक उत्थान के लिए मतलब, मतलब कई मार्ग है और किसी भी मार्ग को मतलब एक विश्वासी जो मानव सभ्यता की उन्नति या उसकी स्वाधीनता पे या मुक्ति पे विश्वास करता है तो किसी भी सही मार्ग को वो अपना सकता है जो मानव सभ्यता को मतलब उसकी उसको मतलब साल्वेशन देगा, उसकी उसको मुक्त, मुक्त करेगा, उसको मुक्ति देगा, चरम मुक्ति देगा और उसको मानव सभ्यता को नैतिकता की ओर आगे बढ़ने का मौका देगा। He conceived of history as a gradual unfolding and realization of absolute truth, and through it the individual revelation and fulfillment, and in the end the emergence of the true free and content human being. और मतलब टैगोर जी के हिसाब से जो इतिहास है वो है मानव सभ्यता की जो धीरे-धीरे उसकी जो सत्य की ओर आगे बढ़ना या सत्य को जानना या उसको एहसास करने का जो पद्धति है या जो भी मार्ग या जो भी उसके कार्यकलाप है उस, उसी को दर्शाता है इतिहास प्राकृतिक रूप में या असल रूप में। अगर हम किसी इतिहास को देखें तो टैगोर जी के हिसाब से हिस्ट्री इतिहास मानव इतिहास ही सत्य की ओर आगे बढ़ना या सत्य को प्राप्ति के ही इतिहास है। एंड इसी की जो प्राप्ति के लिए जो मानव सभ्यता जो चेष्टा करेगा और ये जो मनुष्य हर मनुष्य व्यक्ति का जो रिवोल्यूशन होगा, मनुष्य व्यक्ति का जो अनुभूति होगा और उसको जो ये सत्य की अनुभूति के बाद जो उसको एक फुलफिलमेंट, उसको एक हैप्पीनेस या एक खुशी मिलेगी और इसके साथ साथ मतलब एक मतलब स्वाधीन मतलब एक सत मतलब असल में एक सत्य रूप में एक स्वाधीन और एक सभी तरह से एक परिपूर्ण एक मानव सभ्यता या मानव एक व्यक्तिगत रूप में एक सब एक स्वाधीन, एक सत्य की ओर और आगे बढ़ने वाला और एक सभी तरह से परिपूर्ण एक व्यक्ति बनने वाला का, का जो चेष्टा है, ये जो कार्यकलाप है या उसी मार्ग पे चलने की जो दिशा है, उसी को मतलब टैगोर हिस्ट्री मानते थे या आ, एक वास्तविक रूप में इतिहास की अनुसंधान या इतिहास है, ये मानना था टैगोर जी का। He remarked to Einstein that his religion was a religion of man. अभी उस समय के जो महान वैज्ञानिक थे अल्बर्ट आइंस्टाइन, जिन्होंने थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी निकाला था, तो उनके सम्मुख टैगोर जी ने ये अभिव्यक्ति किया था कि उनकी जो धर्म है वो मानवता की धर्म है, मतलब वो मानवता में विश्वास रखते थे और वही उनकी धर्म है। His was quest for the eternal and it is due to such generous and human ideas that civilization assumes meaning. और उनकी जो चाह थी या जो संधान थी या क्वेस्ट थी जो वो चाहते थे वो था अनादि या अनंत काल की मतलब संधान, मतलब उनके लिए वास्तविक धर्म यही है, वास्तविक जो ईश्वर विश्वास ये है जो अनादि को प्राप्त करना या अनंत को जानना या उसको मान जानना या उसको प्राप्ति करने का। और it is due to such generous and human nature, इसी तरह की उदार और मानव मानवीय जो विचार थे उनके लिए उन उनमें, तो उनका मानना था इस तरह की उदार और मानवीय विचार मनुष्य समाज को मतलब एक मीनिंग देता है, उसको एक मायने प्रदान करता है, उसको एक प्राकृतिक एक अर्थ प्रदान करता है मानव सभ्यता को। और अगर इस तरह का अगर उदारता या मानवीय गुण या मानवीय धारणा या विचार मनुष्य में समाज में नहीं होता है या व्यक्तिगत रूप में नहीं होता है तो उसके जीवन में या मानव सभ्यता का कोई अर्थ नहीं रह जाता है। तो ये मानना था टैगोर जी का। अभी अंत में टैगोर जी जो मानव सभ्यता मानव सभ्यता की जो स्वाधीनता या सेल्फ रियलाइजेशन आत्मा अनुसंधान के बारे में क्या कहते हैं वो जान लेते हैं। Tagore like the early Indian liberals consider the real problem of India as social and not political. Tagore उस समय के जो उदार उदारवाद या जो लिबरल्स थे या जो आ, जो भी लिबरल सोच रखते थे, जो उदारवादी थे, उनकी तरह वो मानते थे उस समय की कि जो भारत की जो असल में जो प्रॉब्लम है या जो समस्या है वो सामाजिक है और ना ना ही राजनीतिक है। इसलिए भारत की जो प्रॉब्लम वो समाज समाज से उत्पन्न हुई है और उसकी सॉल्यूशन भी राजनीतिक नहीं होना चाहिए, इसकी सामाजिक होना चाहिए था, ये मानना था टैगोर जी का। और इसी तरह a narrow vision of political liberty would grossly be inadequate in establishing a good society further to deny individuals moral and spiritual freedom. और एक संकीर्ण जो मानसिकता से जो एक राजनीतिक स्वाधीनता की जो सोच है वो मतलब मानव सभ्यता को उत्थान के लिए, उसको मुक्त करने के लिए या सामाजिक जो भी एक जो समझ जो बेशम में जो सामाजिक जो भी जो भी त्रुटि है या जो भी खामियाजा है उसको सुधारने के लिए, उसको मतलब उससे उभरने के लिए कम पड़ जाएगा या उसकी सामाजिक अगर सोल्यूशन ना हो, सिर्फ राजनीतिक सोल्यूशन हो, तो भारत की जो सामाजिक जो असल में जो प्रॉब्लम है उसकी सोल्यूशन नहीं मिल सकता, उसकी हमें उपाय नहीं मिल सकता, उसकी मतलब उसकी सुधार नहीं हो सकती है। और that would deny individuals moral and spiritual freedom, और साथ साथ जो व्यक्तिगत जो नैतिक या जो आत्मिक जो स्वाधीनता है, जो उसकी जो उत्थान है, वो उसको हासिल नहीं होगा अगर सिर्फ राजनीतिक तौर पे हम पॉलिटिकल स्वाधीनता की बात करें और उस नैतिकता के ओर से या सामाजिक दृष्टि दृष्टिकोण से उसको हम अगर नहीं देखें तो। He castigated even the free independent countries being a reflection of this narrow view. और उस समय के जो भी आपके स्वाधीन देश थे उनको भी उन्होंने कटाक्ष किया था, उनको भी उन आलोचना किया था उन्होंने तीव्र भाषा में कि उनकी भी सोच इसी तरह की राजनीतिक उत्थान पे सीमित है और इस तरह की मानसिकता एक संकीर्ण मानसिकता का रूप है, यह मानना था टैगोर जी का। Mere political freedom could not make one free as cleavages and weaknesses of society would pose a danger to politics. और सिर्फ राजनीतिक स्वाधीनता ही मतलब मनुष्य को स्वाधीन नहीं बना सकता है, क्योंकि समाज में जो भी आपका विभेद है या जो भी कमियां है, जो भी कमज़ोरी है, वो मतलब समाज को मतलब आ, मतलब सामाजिक जो भी राजनीति है वो राजनीति के प्रति मतलब एक मतलब डेंजर के तरह, एक खतरा की तरह प्रकट होगा। और यदि उसकी सॉल्यूशन हम मतलब राजनीतिक तौर पे ना देखें, सिर्फ राजनीति, सिर्फ मतलब सामाजिक तौर पे ना देखें, सिर्फ राजनीतिक तौर पे देखें और राजनीतिक स्वाधीनता को ही अगर स्वाधीनता मान ले तो जो भी समाज में जो भी वैषम्य है, जो भी कमियां है, जो भी विभेद है या उस वो या कमज़ोरी है, वो राजनीति के आगे मतलब समस्या के प्रति समस्या के हिसाब से प्रकट होगा और कोई भी प्रॉब्लम का, कोई भी समस्या का हमें समाधान या सामाजिक जो भी प्रॉब्लम है, जो भी समस्या है, उसकी असल में समाधान नहीं मिल सकता है। ये कहना था टैगोर जी का। Without creating confidence in the average person, he would always feel inferior and the tyranny of injustice would perpetuate. अभी समाज में जो भी आपके जो राजनीतिक व्यवस्था या समाज व्यवस्था है, वो अगर जो आम व्यक्ति है, जो दबा हुआ व्यक्ति है, जो एवरेज जो जो भी आम इंसान है, उसमें अगर उसमें आत्मविश्वास ना जगा पाया तो वो हमेशा अपने आप को दूसरे से मतलब कमज़ोर महसूस करेगा। और इस तरह का जो भी जो मतलब एक मतलब तांडव है, जो इनजस्टिस का, जो आपका अन्याय का जो तांडव है उस पर वो हमेशा मतलब हमेशा के लिए बरकरार रहेगा। और एक व्यक्ति कभी अपनी जो हीन मानसिकता या जो भी उसकी जो कमज़ोरी है, जो भी उसकी जो कमियां हैं, उससे वो नहीं उभर पाएगा अगर उसमें आत्मविश्वास ये नहीं जगा पाया समाज व्यवस्था या राज्य व्यवस्था कि वो उससे उभर सकता है। और दूसरे जो भी समाज में जो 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 ऊपर के जो लोग हैं, समाज में जो उन्नत लोग हैं, उनके समान भी वो बराबरी कर सकता है या उसमें भी ये क्षमता है कि दूसरे की तरह वो भी आगे बढ़ सकता है। तो ये अगर मानसिकता या ये आत्मविश्वास उसमें अगर नहीं जगा पाया तो वो कभी समाज कभी आगे नहीं बढ़ सकता था, नहीं आगे नहीं बढ़ सकता है, ये मानना था टैगोर का।
It was in this emphasis of comprehending the essential basis of realizing freedom by broadening the base through inculcating a sense of identity and pride in every single individual in the world that Tagore's conception departed from other popu- uh, popular political theories of freedom, which focuses more on the abstract individual. और Rabindranath Tagore की यही ज़ोर या जो एम्फेसिस उन्होंने दिया था कि जो साधारण व्यक्ति की जो भी आपका समस्या है उसकी उत्थान के लिए जो भी मतलब ज़रूरत की चीज़ है उसको जानना या उसकी उसमें या आत्मविश्वास जगाना कि वो अपने आप ही अपने आप की समस्या से मतलब परे होके मतलब आगे बढ़ सकता है। तो इस तरह की जो भी आपका सोच था Rabindranath Tagore जी का, वो दूसरे जो भी आपका जो आपका जनप्रिय जो भी पॉलिटिकल थ्योरीज थी या थिंकर्स से उनसे अलग है, क्योंकि वो मतलब एक काल्पनिक व्यक्तिगत व्यक्तित्व के ऊपर जोर देते थे जो कि राजनीतिक तौर पे उसकी उत्थान होगा। लेकिन टैगोर का मानना था कि हर व्यक्ति अपने आप में अगर उसकी, उसको ये आत्मसम्मान या उसको ये आत्मविश्वास दिया जाए या उसमें जो ये आत्मसम्मान जगा दिया जाए कि वो उसमें ही हर क्षमता है, उसको उस हर समस्या से ऊपर उठने के लिए उसमें ही हर क्षमता है, उसमें भी हर, उस, वही मूल है सामाजिक उन्नति के लिए या व्यक्तिगत उन्नति के लिए, और उसके बिना समाज आगे नहीं बढ़ सकता है और उसकी हर समस्या का समाधान उसके, उसमें ही अंतर्निहित है और वो हर समस्या से उभर सकता है। और जब ये सोच या ये जो आत्मविश्वास या ये आत्मसम्मान एक व्यक्ति में आ जाएगा तो वो प्राकृतिक रूप से उसकी उत्थान होगा, उसको मुक्ति मिलेगी और वो अपने आप को आत्म जो, आ, जो सेल्फ रियलाइजेशन है, आत्म अनुसंधान कर सकेगा, स्वयं को जान सकेगा और समाज को आगे बढ़ने में सहायक होगा और व्यक्तिगत रूप में उसकी उत्थान तो होगा ही होगा ही, साथ में समाज या देश का भी उत्थान होगा या विश्व ब्रह्मांड का उत्थान होगा। तो ये था Rabindranath Tagore जी का theory of freedom and self realisation का अनुसार, मतलब ये, मतलब Rabindranath Tagore जी का जो theory of freedom and self realisation ये क्या था, इसकी हम लोगों ने डिटेल्स में डिस्कशन किया है। तो आशा करता हूँ आप लोगों को अच्छा लगा है। अच्छा लगा है तो लाइक कमेंट कीजिएगा और कुछ भी डाउट्स है तो कमेंट सेक्शन में लिखिएगा। आशा, तो आशा करता हूँ आगे, आगे क्लास में आप लोगों के साथ फिर मुलाकात होगा। आज के लिए इतना ही, thank you.